Hello friends, welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. 67 BPSC prelims re exam के रिजल्ट के अगेंस्ट में पटना हाई कोर्ट में एक केस फाइल की गई है। आज के हम इस वीडियो में उसी केस के स्टेटस और आगे की रणनीति क्या होगी, आप किस तरीके से इसमें सहयोग कर सकते हैं, इन सारे बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों से माफ़ी माँगता हूँ कि पिछले लगभग एक महीने से इस चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड नहीं हो सका है। ये जो केस फाइल किया गया है इसमें पेटिशनर हैं हर्षित शरण। केस नंबर आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा। एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दूँ कि इस केस नंबर से जब आप पटना हाईकोर्ट की वेबसाइट पर भी सर्च करेंगे तो सर्च में रिजल्ट नॉट फाउंड आएगा, लेकिन जब जो इसका टोकन नंबर है उससे अगर आप सर्च करेंगे तो उसके बाद में आपको ये दिखाई देगा और इसको आप जब क्लिक करेंगे तो सारे डिटेल्स आपके सामने आ जाएँगे। तो आप जब केस स्टेटस को सर्च करने के बहुत सारे मेथड हैं, उसमें एक टोकन नंबर है, या तो आप चाहें तो टोकन नंबर से सर्च कर लें या फिर पेटिशनर नेम के आधार पर सर्च कर सकते हैं। अभी केस नंबर के आधार पर शो नहीं हो रहा है। केस फाइल हुआ था 16 दिसंबर को, रजिस्ट्रेशन डेट है 17 दिसंबर और इसकी जो हेयरिंग की डेट मिली है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, वो 19 नेक्स्ट लिस्टिंग डेट जो है 19 दिसंबर है, यानी कि मंडे को। इसमें जो आर्गू करेंगे एडवोकेट, यहाँ पे एडवोकेट के जब आप नाम देखेंगे तो पेटिशनर एडवोकेट में नाम है शास्त्री सिंह, लेकिन जो एडवोकेट आर्गू करेंगे उनका नाम है वाई गिरी। इमिनेंट एडवोकेट हैं पटना के। इन्होंने कई लैंडमार्क जजमेंट इनके नाम पे हैं। जो भी म्यूनसिपालिटी इलेक्शन रोके गए थे वो इन्हीं के आर्गूमेंट के बाद रोके गए थे, यानी कि एक अपना इनकी ख्याति है। जो केस फाइल किया गया है उसमें दो मुख्य बिंदु उठाए जाएँगे इनके द्वारा। उन दो बिंदुओं से मैं आपको अवगत करा देता हूँ। पहला बिंदु है कि 7 से 8 प्रश्नों के उत्तर बीपीएससी ने गलत दिए हैं, जिसके कि पुख्ता सबूत छात्रों ने लर्न एडवोकेट के साथ साझा किया है। इसके साथ ही साथ दूसरा जो पॉइंट है, 26 नवंबर को जब बहुत जगहों पर बिहार में आंदोलन किया था 67 बीपीएससी री एग्जाम के छात्रों ने, उसके शाम को बीपीएससी ने एक रिजल्ट जारी किया था जिसमें 15 छात्रों के एडिशनल रिजल्ट जारी किए गए थे। एक प्रश्न के रीजन बताया गया था, उस नोटिफिकेशन को मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ।
ये नोटिफिकेशन जो अपलोड किया गया था, जिसमें आप देख सकते हैं नीचे पंद्रह रिजल्ट दिए गए हैं एडिशनल। राष्ट्रपति के संबंध में एक प्रश्न था, इसमें लिखा है कि चूंकि हिंदी और इंग्लिश वर्जन में डिफरेंसेस थे, अंतर थे, विशेष विषय विशेषज्ञ के द्वारा समीक्षोपरांत पाया गया कि अंग्रेजी वर्जन के प्रश्न की संरचना के अनुसार इस प्रश्न का उत्तर विकल्प ई होता है, जबकि हिंदी वर्जन के अनुसार उत्तर यशवंत सिन्हा होता है। और इसी को ध्यान में रखते हुए ऑप्शन ई किया गया और पंद्रह रिजल्ट को पंद्रह छात्रों के एडिशनल रिजल्ट जारी किए गए, जबकि एक भी छात्र जो कि चयनित थे उन्हें बाहर नहीं किया गया। अगर ऐसा होता कि रिजल्ट चेंज करता किया जाता तो जैसे पंद्रह लोगों का एडिशन किया गया है तो उसमें से कुछ लोगों को निकाला भी जाता, क्योंकि रिजल्ट के आंसर बदलने से बहुत सारे बच्चों के एक नंबर कम भी हुए होंगे। लेकिन आयोग ने प्रक्रियागत चीज़ों से फंसने से बचने के लिए ऐसा नहीं किया। तो एक तो यह ग्राउंड है, दूसरा गलत प्रश्नों का ग्राउंड है, तीसरा ग्राउंड जो लिया गया है जो कि उतना महत्वपूर्ण नहीं है किंतु लॉजिकल है कि बीपीएससी ने जो प्रीलिम्स के बाद मुख्य परीक्षा के लिए जो तैयारी का समय दिया है वो काफ़ी कम है। तो ये तीन ग्राउंड लेकर बीपीएससी के जो छात्र हैं वो पटना हाई कोर्ट में पहुंचे हैं, जिनके के एडवोकेट हैं वाई बी गिरी। अब मैं बता देता हूं कि आप इस पूरी प्रक्रिया में कैसे सहभागी हो सकते हैं और जो छात्र पटना हाई कोर्ट में गए हैं केस लेकर उनको मदद कर सकते हैं। टेलीग्राम पर एक ग्रुप है जिसका नाम है सिक्सटी सेवेंथ BPSC. आप इसी नाम से अगर सर्च करेंगे तो आपको ये ग्रुप मिल जाएगा, sixty seven BPSC court case by Suresh sir. इस ग्रुप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पिन कर दी गई है, चाहे तो आप वहां से भी इसे ज्वाइन कर सकते हैं। इस ग्रुप के जुड़ने के बाद कंट्रीब्यूशन किस अमाउंट को में करना है, सॉरी किस अकाउंट में करना है, बाकी क्या डिटेल्स हैं, आपको सारी जानकारी इस ग्रुप में मिलती रहेगी। तो आपको कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है Telegram group की, उससे आप जुड़ जाएं। इसके बाद वहाँ आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी केस के रिगार्डिंग। आज जो वाई बी गिरी हैं उनका कहना है कि जब तक फुल पेमेंट नहीं होगा तब तक वो मंडे को केस में अपीयर नहीं होंगे आर्गू के लिए। तो आप चाहते हैं कि आपके तरफ से आपके केस के लिए गिरी सर आर्गू करें तो उनकी जो फ़ी है जो छात्रों ने मुझ मेरे साथ साझा की है लगभग फाइव लाख है, यानी पाँच लाख के करीब उन्हें पेमेंट करने हैं। पूरे एक दो तरीके के पेमेंट होते हैं, एक तो होता है कि हियरिंग बाय हियरिंग पेमेंट होता है, दूसरा होता है पूरे केस का पेमेंट होता है। तो इस बार जो इन्होंने छात्रों के साथ समझौता किया है वो पूरे केस का है, यानी पाँच लाख पूरे केस का है। दूसरी बात, आप सभी को ज्ञात होगा कि 24 या 25 दिसंबर से पटना हाईकोर्ट बंद हो रहा है, फिर 2 जनवरी को खुलेगा और इसी बीच में मुख्य परीक्षा है सिक्सटी सेवेंथ की 29 दिसंबर से। यानी कि जो भी करना है वो बहुत जल्दी ही हो, तभी कुछ सकारात्मक निर्णय हमारे लिए रहेंगे। और ऐसा नहीं है कि पटना हाई कोर्ट ने बीपीएससी के अगेंस्ट में जजमेंट नहीं दिए हैं। मैं आपको बताता हूँ, एपीओ की रिजल्ट आया था प्रीलिम्स का, मैटर हाई कोर्ट में गया, रिजल्ट पटना हाई कोर्ट के अगेंस्ट में आया था। इसके अलावा अभी आपने हेड एग्जामिनर का देखा, उसकी भी परीक्षा स्थगित की गई है। इसके बाद अमीन के संबंध में, यानी बहुत सारे मामले ऐसे हैं जहां पे पटना हाई कोर्ट ने बीपीएससी के अगेंस्ट में रिजल्ट निर्णय दिया है। तो अगर आप एकजुट होकर अपनी बात को रखेंगे तो उम्मीद है कि जजमेंट आपके फेवर में ज़रूर आए। तो यही उम्मीद करते हैं आप लोग अधिक से अधिक संख्या में इस ग्रुप से जुड़ें और अपने सामर्थ्य के अनुसार, अपनी समझ के अनुसार अगर आपको लगता है कि ये आपका ही केस है तो आप इसमें कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं।